विदियो के अंदर हम लोग जानने वाले हैं कि जब भी आप यहाँ पर इंस्टॉल डैप से यह अप्लिकेशन न इस्टॉल करने के लिए जाते हो या फिर इंस्टॉल करने के लिए जाते हो तो आपको यहाँ पर यह एरर देखने को मिलता है 800-70-642 तो यह प्रोब्लम आप कैसे टीक कर सकते हो कैसे फिक्स कर सकते हो हम लोग इस वीडियो के अंदर स्टैप बाई स्टैप जानने वाले हैं अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है और पहली बार आए हैं प्ली सब्सक्राइब माई चैनल इसे बहुत सारी वीडियो आपको यहाँ पर मिल जाएंगी चैवो लैप्टॉप, डेक्टॉप, यूटॉटॉप, यूटॉप, यूटॉप, किसी भी शाफ्ट्वेर में, किसी भ यहाँ पर हर टाइप का वीडियो मिल जाएगा, तो पहले मैथड के अंदर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको टास्क बार पर राइट क्लिक करके टास्क मेनेजर के अंदर चले जाना है, इसके बद आपको यहाँ पर रन न्यू टास्क का एक ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर क्लिक कर दीजिए, यहाँ पर आपको text box के अंदर लिखना है, R, E, G, E, D, I, T, और यह check box आपको check कर देना है, और इसके बाद आपको यहाँ पर ok button पर क्लिक कर देना है, यहाँ पर guys आपको क्या करना है, आपको एक local machine ऐसा कुछ की मिल जाएगा, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है, इस key के उपर, इसको expand कर लिजिए, software पर आपको क्लिक कर देना है, इसके बाद इसको भी expand कर लिजिए, यहाँ पर आपको guys एक option मिल जाएगा, policy का है, यहाँ पर click कर दीजिए, और इसके बाद Microsoft वाला key expand कर लिजिए, इसके बाद गाईज आपको क्या करना है यहाँ पर Windows पर क्लिक करना है और इसकी को भी expand कर लिजिए आपको यहाँ पर एक installer का एक option मिल जाएगा इसके अंदर जैसे कि यहाँ पर यह दिख रहा है आपको यहाँ पर disabled MSI का कुछ ऐसा कि अगर यहाँ पर बनाया गया है तो आपको क्या करना है इसको modify करना है कोई मेरा वीडियो अच्छा और हेल्फु लगाए और इसे आपका प्रब्लम ठीक हो गया तो प्लीज सब्सक्राइम आई चैनल वीडियो को लाइक करना सिरकरना बैल आइकन दुबारना बुलेगा थाकि जब भी मैं कोई वीडियो यूट्योब पर अप्लोड करूं उसका न